हेलो फ्रेंड्स पूरम फिचिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे एक रेमेडी जिसके लिए हमने यह गोली खाते ही आपको आराम मिलेगा यह सूखी खांसी के लिए है तो क्या करेंगे हम यह गुड लिया है और इसको इस तरह कि द्युक्त कर लेते हैं जोटा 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 यह हम चाहिए लगभाग दो चमच यह गुड़ को आमने ग्रेट कर लिया है यह दो चमच गुड़ है अब हमको चाहिए यह दस काली मिर्च है इनको हम कूट लेते हैं यह काली मिर्च का पावडर इसको हमने क्रस्ट कर लिया है इसमें डालेते हैं अब हम इसमें डालेंगे हल्दी यह हल्दी पावडर है यह आदा चमच से थोड़ा कम है इतना ही डालना है हमें और हमें आप चाहिए इसके लिए यह लगवक तिन चार चुटकी नमक है यह सेंदा नमक है फ्रेंड्स अगर आपके पास ना हो तो आप साधा डाल सकती है अगर सेंदा हो तो सेंदा ही डालें अब हम इसमें डालेंगे इतना यह लगवा आदी चमच से कम है कि छोटी चमच है यह दे से घी है इतना हमें डालना है आदी चमच से थोड़ा कम डालना है अब हम इन सब चीजों को मिक्स कर लेते हैं देखे इसको हमने सब चीजों को मिक्स कर लिया है अब हमें इसकी यह चार बॉल्स बनाने इस तरह गोलियां बना लिए अब थोड़ा ज्यादा सा है तो इसकी हमने लगवा इतनी बड़ी यह हमने छे गोलियां बना लिए यह हमें एक सुबह और एक साम खानी है इसको हमने जीब में रखके और इसको चूसना आए सुबहार इस मातके हमें, खाणा से धना लगवाग, हमारे मुह में यह रहनी चाहिए निए दी में कर राइंड में, आपस अधिंदे में क कहाते ही ऑपकी खा कम के तुरंत आपको tratar Suzuki ऐसे दो बड़ी वाली जो हमने गोली बनाई है उसमें से दो बना लें उसमें से आधी-आधी करके आदा सुबह आदा साम को इस तरह दें इससे हमें बहुत आराम मिलता है यह हम अपने बच्चों पर अपनी फैमिली में हम लोगों खांसी हो जाती है तो हमने यह बहुत दूना से इस और हमारी चैनल को सस्क्राइब करें, वीडियो एंड तक देखने के लिए, थैंक्स.